दोस्तों नमस्कार, मैं हूं जय और आप देख रहे हैं Jay's the news. Maharashtra के सीएम uddahv thackeray के कई बड़े पॉलिटिशियन जो कि पिछले काफ़ी टाइम से लगातार किसी न किसी भ्रष्टाचार के आरोप में फंस रहे हैं और उनके खिलाफ में सेंट्रल एजेंसी यानी कि ईडी या सीबीआई के द्वारा लगातार कार्रवाई चल रही है, जिसकी वजह से uddahv thackeray की परेशानियां पहले ही काफ़ी ज़्यादा बढ़ी हुई हैं। लेकिन अब इन्हीं सब चीज़ों के बीच में एक और बड़ी अपडेट आ रही है, जिसकी वजह से uddahv thackeray की परेशानियां इन फ्यूचर काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली हैं। आप सबको बता दूं कि जैसा कि अभी अपडेट आ रही है, इसमें बताया जा रहा है कि केंद्रीय मंत्री narayan rane ने अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट किया है, जहां पर उनके द्वारा दावा किया गया है कि उनको जो है पता चला है कि मातोश्री में चार लोगों के खिलाफ में ईडी की तरफ से एक नोटिस तैयार की गई है और ये नोटिस जल्द ही उनको भेजी जाएगी और उनके खिलाफ में कार्रवाई की जाएगी। narayan rane के द्वारा सीधा सीधा अपने ट्विटर अकाउंट पर एक ट्वीट किया गया है और उनके द्वारा दावा किया गया है कि जल्द ही मातोश्री के चार लोगों को जो है ईडी के द्वारा नोटिस भेजी जाएगी और उसके बारे में उनको जो है पता चला है और जल्द ही इस पे जो है कार्रवाई की जाएगी। सबसे बड़ी बात कि अगर सेंट्रल एजेंसी के द्वारा इस बार कोई कार्रवाई की जाती है और महाराष्ट्र के सीएम uddahv thackeray या उनके कोई बड़े मंत्री इस केस में फंसते हैं तो मैक्सिमम चांसेस है कि महाराष्ट्र गवर्नमेंट जो है काफ़ी ज़्यादा खतरे में पड़ जाएगी। जैसा कि पिछले काफ़ी टाइम से ये न्यूज़ सामने आ ही रही है कि uddahv thackeray की सरकार जो है काफ़ी ज़्यादा ज़्यादा जो है परेशानियों में चल रही है। साथ में ही आपको बता दूं कि जो narayan rane हैं, इनके बारे में मैंने पिछले वीडियो में बताया ही था कि इन्होंने जो है सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियान केस को लेकर भी एक ट्वीट किया है, जहां पर इनके द्वारा दावा किया गया है कि जल्द ही सुशांत सिंह राजपूत और दिशा सालियान जो डेथ केस है उसमें एक बहुत ही बड़ा खुलासा करने वाले हैं और इसमें वो जो है नाम भी बताने वाले हैं कि आखिरकार कौन-कौन लोग जो है इसमें शामिल थे और साथ में ही सबूत भी पेश करेंगे। अगर ऐसा कुछ narayan rane के द्वारा किया जाता है तो कहीं ना कहीं महाराष्ट्र सरकार जो है आने वाले टाइम पे बहुत ही बुरी तरीके से फंस जाएगी। अब सबसे बड़ी बात कि क्या narayan rane सच में ऐसा करते हैं या वो सिर्फ और सिर्फ ऐसी बातें बोल रहे हैं, क्योंकि इस टाइम जो है शिवसेना के कई बड़े पॉलिटिशियन के द्वारा बीजेपी नेताओं को चारों तरफ से घेरा घेरा जा रहा है और उनको जो है अलग-अलग उनके ऊपर जो है आरोप लगाए जा रहे हैं। तो क्या सिर्फ और सिर्फ उन लोगों को चुप कराने के लिए narayan rane इस तरह की बात कर रहे हैं या सच में सुशांत सिंह राजपूत के केस में वो कुछ पर्दाफाश करेंगे, वो आने वाले टाइम पे ही पता चलेगा। आपका क्या ओपिनियन है इस पर, आप अपना ओपिनियन कमेंट बॉक्स में बताएं और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।